ओम शांति। आज 16 सितंबर 2023 है। कल बाबा ने हमें अव्यक्त इशारों के अंदर उड़ने का फॉर्मूला दिया था कि दिल से सब कुछ कहो बाबा का है। आज भी बाबा ने मुरली के अंदर हमें उड़ती कला के लिए वरदान दिया। उड़ता पंछी बनना है अगर, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, वरदान में हमने सुना। ऐसे ही उड़ते रहने के लिए आइए सुनते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. एक साक्षीपन, दूसरा त्रिकालदर्शी। यह दोनों स्टेज महारथियों की होने के कारण कोई कितनी भी विकराल रूप की परिस्थिति हो या बड़े रूप की समस्या हो, लेकिन अपनी स्टेज ऊंची होने के कारण वह बिल्कुल छोटी लगेगी, बड़ी बात अनुभव नहीं होगी और ना विकराल अनुभव होगी। पहले भी बाबा ने हमें त्रिकालदर्शी होने के लिए बताया था और त्रिकालदर्शी होने से कैसे हम समाधान स्वरूप बन सकते हैं, बाबा ने हमें पहले भी इशारे दिए हैं। आज फिर से बाबा हमें त्रिकालदर्शी रहने के लिए कह रहे हैं, लेकिन साथ-साथ आज बाबा ने एक और इशारा दिया, वो है साक्षीपन। साक्षी और त्रिकालदर्शी होने से हम इस समय जो भी सिचुएशन चल रही है, जो भी परिस्थिति चल रही है, सबसे पहले तो उससे अपने आप को न्यारा कर पाते हैं। जैसे बाबा ने आज वरदान में कहा कि अपने अनादि स्वरूप में हम स्थित हो जाएं। अनादि स्वरूप में स्थित होने के लिए हमें चाहिए अंतर्मुखता, और अंतर्मुखी बनने के लिए बाह्य मुक्ता से साक्षी होना पड़ेगा। कछुए की तरह अपने कर्मेंद्रियों को अपनी ओर मोड़ना पड़ेगा। तो इसलिए जब हम साक्षी हो जाते हैं, अपने भीतर जाकर के अंतर्मुखी होकर के देखते हैं, तो बाहर समस्या है लेकिन अंदर समाधान है। और त्रिकालदर्शी होने से, जैसे बाबा ने पहले भी समझाया, वर्तमान समय जो भी परिस्थिति है उसका आदि भी देख सकते हैं और उसका अंत भी नजर आता है। अगर हम सिचुएशन में, परिस्थिति में, समस्या में ही उलझे रहेंगे तो वो समस्या शुरू कहाँ से हुई, आदि दिखाई नहीं देगा, और वो समस्या कब तक समस्या के रूप में चलती रहेगी, अंत भी दिखाई नहीं देगा। लेकिन त्रिकालदर्शी और साक्षी अर्थात ऊंची स्थिति में आकर के हम समस्या को जड़ से पकड़ सकते हैं और उस जड़ को ट्रीट कर सकते हैं। जैसे डॉक्टर भी केवल मरीज के जो सिम्टम्स होते हैं, निशानियां होती हैं बीमारी की, उसको देखकर समझ तो जाता है, लेकिन दवाई सिम्टम्स की नहीं, दवाई जो है वो रोग की देता है। रोग अंदरूनी है लेकिन उसकी निशानियां ऊपरी हैं। ऊपरी तौर से समस्या को देख लिया, लेकिन जब तक त्रिकालदर्शी होकर उस समस्या की जड़ को नहीं देखा, तब तक वो समस्या सदा काल के लिए हम हल नहीं कर सकते। उस समय तो ट्रीटमेंट दे देंगे, थोड़े समय के लिए तो वो दब जाएगी, लेकिन अंदर अंदर फिर से पनपती रहेगी। इसलिए अपने वर्तमान की पुरुषार्थी स्टेज से ऊपर अपने अनादि स्वरूप में रह करके, त्रिकालदर्शी होकर के हम समस्या को देखें, उसको जड़ से ख़त्म करें और उसके अंत पर भी फिर दोबारा कभी वो समस्या लौट कर ना आए, ऐसे ही हमें पुरुषार्थ करना है। ओम शांति।